बात कर लेते हैं करनाटक में किसकी सरकार की जहां करनाटक में किसकी बनेंगे सरकार ये सवाल उठ रहा है करनाटक में विधान सभा चुनाओं के लिए 10 माई को बोट डाले जाएंगे और 13 माई को रिजल्ट आएंगे उससे पहले जी मीडिया के लिए मैट्रीज ओपिनियन पोल किया है और ये ओपिनियन पोल 29 माँच से 30 अपरल के बीच किया गया है इस पोल में करनाटक विधान सभा की 224 सीटों पर 2,80,000 लोगों की राय ली गई है ओपिनियन पोल के नतीजों में माजिन ओफ एरर प्लस माइनस 5 प्रतिशत है आपको ये बताएं कि ये चुनाव के नतीजे नहीं है सिर्फ ओपिनियन पोल है इस ओपिनियन पोल को किसी भी प्रकास से चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश ना समझा जाए पूरा आकड़ा दिखा देते हैं तो ये 38.4 था बीजेपी को जो 42% दिख रहा है उसमें लगबग 3.4% का इजाफा होता हुआ दिखाई दे रहा है जेडीएस को 15% मिल रहा है जेडीएस को लगबग 3.3% का नुकसान हो रहा है क्योंकि दो हजार अठारे में 3.5% वोट मिला था अन्ने की बात करूं तो 30% मिल यहां पर 3% का अन्ने को भी नुकसान हो रहा है यानि कुल मिला कर जो गेन हो रहा है वो कॉंग्रेस को भी हो रहा है और बीजेपी को भी हो रहा है वोट परसेंटेज में लेकिन वोट परसेंटेज किस पार्टी को कितना वोट मिला यह तो हमने आपको दिखा दिया बीजे आकड़ा आपके पास आ चुका है 40% यहाँ पर कॉंग्रेस को भी फाइदा होता हुआ वोट परसेंटेज में दिख रहा है लेकिन जब 224 सीटों के लिए ये वोट परसेंटेज ट्रांसफर होता है तो किसको कितनी सीटे मिलेंगी ये आकड़ा भी बहुत दिल्चस्प हो जा दोजार अठारे में 104 सीटे बीजेपी को मिली थी और देखिए ड्रोन हमारा जो है वो ग्राफिक्स लेकर निकल चुका है बस आपकी टीवी स्क्रीन पर ये ड्रोन ग्राफिक्स आने ही वाले है बीजेपी को दोजार अठारे में 104 सीटे मिली थी इस बार 103 से 115 मिल रही है य यानि अच्छा खासा गेन बीजेपी को भी हो रहा है चीटों के रूप में गेन जो है वो कॉंग्रेस को भी हो रहा है चीटों के रूप में तो क्या जेडियेस को ये सबसे बड़ा नुकसान होने जा रहा है जेडियेस को चब्वे से छते सीटे मिल रही है और जेडियेस को लगभग 10-12 सीटों का नुक्सान इस बार दिखाई दे रहा है क्योंकि 2008 में JDS को जो सीटे मिली थी वो सैतिस मिली थी JDS और कॉंग्रेस से मिलकर सरकार बनाई थी तो ये ड्रोन का फाइनल आकड़ा आ चुका है यानि एक बार फिर BJP सबसे बड़ी पार्टी बनकर उबर रही है लेकिन सक्ता पर मुक्यमंत्री की कुरसी पर कौन सी पार्टी का नेता बैठेगा अभी तो फिलाल इन आकड़ों से कुछ साफ नहीं दिख रहा है यानि कुल मिलाकर गटबंदन की ही सरकार एक बार फिर करनाटक में बनेगी संगीत रागी बहुत मुस्कुरा रहे हैं और बिल्कुल मुझे इशारा कर रहे हैं नहीं ये तो गलत है संगीत रागी मैं गलत नहीं कर रहा हूं मैं आकड़ों का तो डिस्प्यूट कर ही नहीं सकता क्योंकि आपके आंकड़े हैं और इतने बड़े सैंपल साइज पर आपने किया है जो दूसरा पक्षे ने कौन बनेगा इस पर मुझे लगता है वह भारतिय जंता पाटी की सरकार बनने जा र देंगे लेकिना मैं बहुत स्योर हूं कि वहां पर भारतिय जंता पाटी की सरकार बनेगी प्लास में बने या अकेले बने यह अभी जेल चस्ति है आपने पहले ओल्ड मैसूरू रीजियन का बताया था वहां पर जेडियस का गड़ माना जाता था वहां पर इस बार क्या उनका जो और वहां बीजेपी का स्ट्राटरजी देखेंगे तो आपको देखेंगे था थार्टी टू सीट्स में उन्होंने पूरा जोर लगा दिया है वह इस रीजियन में काफी सीट्स में हैं तो जेडियस का नमबर ओफ सीट्स कम होने वाला ही है वहां पर और येक और वहां पर बीजेपी ने वह मंडिया में वहां का एंपी है सुमलता उनके साथ भी उनके पार्टी के साथ भी टायप हो गया है तो इससे साब से वहां पर भी उनका प्रदर्शन अच्छा होने मानोच एक विक आपको डेटा पर क्या कह रहा है क्योंकि अभी आपको आपको बाखी पॉल्स्टर जो है न वह आपको बाहर ढूंड रहा है मैं बाहर भी जाओंगा लोगों का जवाद भी दूँगा और दीपक की पिकली बार भी आपने नॉर्थिस्ट के चुनाव के समय आपको डिया और काउंटिंग आपके डेटा तो बदल गया है मैंने का थे मैं बताया नहीं कि अठारा कॉंडेस की सीटों को उसने पहले पहचान लिया कि यह ऐसी सीटे हैं जहां से हम खीच सकते हैं लोगों को दूसरे बात है कि आप पूरे करनाटका में जाएंगे आप देखेंगे एक बड़ा सोची समझी रनिती के तब बीजेपी काम कर रही है जो जेडियेस के कंडिडेट हैं जो नहीं जीतेते हुए दिख रहे हैं उसके बोटर क्या कर रहे हैं वो गॉंग्रेस को बोट डी डाल रहे हैं वो बीजेपी को डाल कर जीताना चाह रहे हैं और यह देखिएगा पूरे आप जब आखडे आएंगे तो आप देखिएगा क उसमें दिखेगा और इस तरह के चीजों को जब निकाला जा रहा है और यही बीजेपी के जो बोटर हैं जहां देख रहे हैं कि अदे हमारी पार्टी नहीं जिस सकती है वो जेडियस को बोट देकर जीता रहे हैं उनको लग रहा है कि कॉंग्रेस को देकर कोई फायदा नहीं उनको सभी की निगाएं हैं कि करनाचक में किसकी सरकार बनती है फिलाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का